हाँ स्टूडेंट, एक बार फिर कॉलेज के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। हम कोशिकांगों के बारे में पढ़ रहे हैं और इसी क्रम में हम आगे जो हैं माइक्रोबॉडीज़ पढ़ेंगे। माइक्रोबॉडीज़ क्या होती हैं? ये छोटी गोलाकार संरचनाएँ होती हैं जो एक इकाई झिल्ली से परिबद्ध रहती है और एक जो कोशिका है उस कोशिका के अंदर हम जो कोशिकांग पढ़ रहे हैं उन कई कोशिकांगों को सम्मिलित रूप से यहाँ पर माइक्रोबॉडीज कहा गया। और उन कोशिकांगों की यदि हम बात करें तो उसमें यहाँ पर जिस जिन कोशिकांगों की बात करेंगे उनकी संख्या पाँच है। तो जो माइक्रोबॉडीज हैं ये जैसे प्रोक्सीसोम, स्फेरोसोम, ग्लाइऑक्सीसोम, लोमासोम और ट्रांसोसोम, ये जो पांच प्रकार के आपको माइक्रोबॉडीज बताए गए हैं जो कि छोटी गोलाकार संरचनाएं होती हैं कोशिका में। तो इसमें जो सबसे पहला है प्रोक्सीसोम। तो प्रोक्सीसोम जो है यह क्या होता है? प्रोक्सीसोम या जिसको यूरिकोसोम बोलते हैं, ये सी थ्री पादपों एवं जंतुओं के लीवर व किडनी की कोशिकाओं में पाए जाते हैं। यानी यदि हम प्लांट्स की बात करें तो प्लांट्स के अंदर तो ये सी थ्री प्लांट्स में, और एनिमल की बात करें तो एनिमल्स की लीवर और किडनी यानी कि यकृत और वृक्क जो हैं उनकी कोशिकाओं में ये पाए जाते हैं। कौन? जो हम प्रोक्सीसोम की बात करें तो सी थ्री प्लांट्स के अंदर, और जिसको हम यूरिकोसोम भी बोलते हैं वो लीवर और किडनी जो है एनिमल्स में उसमें पाए जाते हैं। टोलबर्ट नामक वैज्ञानिक ने यकृत कोशिकाओं में इसकी खोज की और प्रोक्सीसोम जो नाम है वो ब्यूफेट एवं बर्थर नामक वैज्ञानिक ने उन्नीस में दिया था। प्रत्येक कोशिका जो होती है उसके अंदर जो ये प्रोक्सीसोम है, जिसका डायग्राम मैं आपके सामने लेके आ रहा हूं, इस प्रकार के डायग्राम होता है इसका। तो ये जो प्रोक्सीसोम जो है ये प्रत्येक कोशिका में इनकी संख्या जो है वो सत्तर से लेकर के सौ हो सकती है। और झिल्ली के अंदर ही जो है कणिका में आधार पाया जाता है जिसको हम मैट्रिक्स कहते हैं। ये प्रोक्सीसोम है जो यहाँ पे आपको दिखाया गया है, साइड में प्रोक्सीसोम की इधर प्लास्टिड है। तो इसके अंदर जो झिल्ली के अंदर जो है प्रोक्सीसोम के, ये आपको दिखाई दे रहा है जो पदार्थ वो मैट्रिक्स पाया जाता है, जिसमें peroxide peroxide H two O two का निर्माण करने वाले विभिन्न प्रकार के एंजाइम्स पाए जाते हैं।
तो इसमें विभिन्न प्रकार के एंजाइम्स पाए जाते हैं। उन एंजाइम्स की यदि बात करें तो मुख्य रूप से जो एंजाइम है वो यूरेट ऑक्सीडेज, डी अमीनो अम्ल ऑक्सीडेज, प्रोक्सीडेज, ग्लाइकोलेट ऑक्सीडेज और कैटेलेज, ये एंजाइम्स इसमें मुख्य रूप से प्रोक्सीसोम जो होता है इसके अंदर पाए जाते हैं। और प्रोक्सीसोम जो हैं उसमें हम यदि प्रोक्सीसोम के कार्यों की बात करें तो प्रोक्सीसोम में मुख्य रूप से फोटो रेस्पिरेशन होता है, यानी कि प्रकाश शोषण होता है। प्रकाश की अधिक तीव्रता और O2 की अधिक मात्रा, प्रकाश की अधिक तीव्रता, O2 की अधिक मात्रा और CO2 की कम सांद्रता होना, तो इस समय प्रकाश शोषण की क्रिया होती है जिसको हम फोटो रेस्पिरेशन कहते हैं। और फोटो रेस्पिरेशन की क्रिया के लिए जो है माइटोकॉन्ड्रिया, क्लोरोप्लास्ट एवं प्रोक्सीसोम तीनों की जरूरत होती है। अर्थात हम कह सकते हैं कि फोटो रेस्पिरेशन की क्रिया माइटोकॉन्ड्रिया, क्लोरोप्लास्ट एवं प्रोक्सीसोम में होती है। तो प्रोक्सीसोम का जो कार्य है उसमें पहला क्या आ गया कि ये प्रकाश शोषण जो होता है उसमें सहायक होते हैं। और जंतुओं की यदि बात करें तो जंतुओं में ये वसा उपापचय से संबंधित होते हैं। अब हम दूसरे पे चलते हैं, स्फेरोसोम पे। स्फेरोसोम क्या होता है? स्फेरोसोम ये भी सूक्ष्म गोलाकार और एक झिल्लीयुक्त कोशिकांग है। स्फेरोसोम, स्फेरोसोम की स्ट्रक्चर जो आपकी स्क्रीन पे दिखाई दे रही है, ये एक स्फेरोसोम की स्ट्रक्चर है और ये केवल पादपों में पाए जाते हैं। स्फेरोसोम किस में पाए जाते हैं? ओनली प्लांट्स में पाए जाते हैं। पर्नर ने जो वैज्ञानिक था इन्होंने वर्णन किया इसके बारे में, और जो स्पोरो-, स्फेरोसोम जो शब्द हैं ये ही पर्नर ने ही दिया था। स्फेरोसोम में भी कई प्रकार के एंजाइम्स पाए जाते हैं इन स्फेरोसोम में, जिसमें मुख्य रूप से जो हैं वो राइबोन्यूक्लिएज, फास्फेटेज, प्रोटीएज, हाइड्रोलेज, एस्टरेज, ये मुख्य रूप से इसमें एंजाइम पाए जाते हैं। कार्य की यदि बात करें तो जो स्फेरोसोम है इनका मुख्य कार्य होता है जो वसा है, लिपिड है, उसका संश्लेषण करना और लिपिड को एकत्रित कर, करना और एक स्थान से दूसरे स्थान पर जो है उसका स्थानांतरण करना, ये कार्य ये मुख्य रूप से करते हैं। तीसरा जो कोशिकांग है जो इसके अंदर जो माइक्रोबॉडीज की हम बात करें तो तीसरी माइक्रोबॉडीज हैं वो हैं ग्लाइऑक्सीसोम। ग्लाइऑक्सीसोम क्या करते हैं, ये भी एक परत वाली झिल्ली से परिबद्ध गोलाकार कोशिकांग हैं। इसकी खोज जो है वो वीवर्स ने की थी, कास्ट, कैस्टर जो है अरंड के बीज में। और जो ग्लाइऑक्सिलेट साइकिल चलता है ना, ग्लाइऑक्सिलेट साइकिल, वो ग्लाइऑक्सीसोम में ही चलता है। तो ये ज़्यादातर जो हैं, जैसे ईस्ट हैं, न्यूरोस्पोरा हैं और जो फैटी सीड्स हैं ना, और कुछ कच्चे फल फ्रूट्स जो हैं उसके अंदर पाए जाते हैं ग्लाइऑक्सीसोम। जहाँ पर क्या होता है, वसा जो होती है, वसा यानी कि लिपिड्स हैं, उसको कार्बोहाइड्रेट्स में परिवर्तित किया जाता है या लिपिड्स का कार्बोहाइड्रेट में परिवर्तन होता है। और ग्लाइऑक्सिलेट साइकिल में यही होता है। ग्लाइऑक्सिलेट साइकिल के अंदर क्या होता है, जो वसा होती है, वसा का कार्बोहाइड्रेट में परिवर्तन होता है, यानी कि लिपिड का कार्बोहाइड्रेट में परिवर्तन होता है। तो ये जो ग्लाइऑक्सिलेट साइकिल है वो ग्लाइऑक्सीसोम में चलता है। तो ये मुख्य रूप से कहाँ पर पाए जाएंगे, ये जो हैं, जो बीज हैं, वसीय बीज और कच्चे फलों के अंदर मुख्य रूप से पाए जाते हैं ग्लाइऑक्सीसोम। और इनका कार्य की यदि हम बात करें तो आपको बता दिया कि ग्लाइऑक्सिलेट साइकिल है वो जैसे वसा का कार्बोहाइड्रेट में रूपांतरण करना, ये कार्य जो है ग्लाइऑक्सीसोम के अंदर आए जाएंगे। ग्लाइऑक्सीसोम के अंदर एंजाइम्स पाए जाते हैं जैसे एकोनिटीज, सिंथेटीज, डिहाइड्रोजिनेज और कैटेलेज, ये एंजाइम मुख्य रूप से ग्लाइऑक्सीसोम में पाए जाते हैं। लोमासोम इंपॉर्टेंट है, काफ़ी बार एग्जाम्स के अंदर पूछा जा चुका है। कॉलेज लेक्चरर का जो एग्जाम हुए हैं उसमें भी इस प्रकार के क्वेश्चन पूछे गए हैं कि लोमासोम क्या होते हैं। लोमासोम क्या होते हैं कि जो प्लांट्स जो हैं, प्लांट्स की सेल की यदि हम बात करें पादप कोशिका में, तो पादप कोशिका के अंदर कोशिका भित्ति पाई जाती है। तो पादप की कोशिका भित्ति और प्लाज्मा झिल्ली यानी कि सेल वॉल और प्लाज्मा मेम्ब्रेन, तो पादप कोशिका की कोशिका भित्ति एवं प्लाज्मा झिल्ली के मध्य छोटी गोलाकार संरचनाएं पाई जाती है, उनको क्या कहा जाता है, उनको लोमासोम कहा जाता है। और जो लोमासोम है ये जो कोशिका है, कोशिका की कोशिका भित्ति और प्लाज्मा झिल्ली के मध्य पाई जाती है, यानी कि कोशिका के बाहर की जो बॉर्डर है वहीं पाई जाती है, इसलिए इन संरचनाओं को सीमा का या बॉर्डर बॉडीज भी कहा जाता है। कार्य की यदि बात करें हम लोमासोम की, तो ये क्या करते हैं, ये कोशिका भित्ति और प्लाज्मा झिल्ली यानी सेल वॉल और प्लाज्मा मेम्ब्रेन के निर्माण से संबंधित कार्य करते हैं तथा जो सिक्रेशन जो होता है उसमें भी सहायता करते हैं, अर्थात कोशिका भित्ति व प्लाज्मा झिल्ली के निर्माण तथा सिक्रेशन में सहायता करते हैं। अंतिम जो बॉडीज हैं, Microbodies हैं, अंतिम वो हैं ट्रांसोसोम्स। जो ट्रांसोसोम हैं ये क्या होते हैं, ये मुख्य रूप से पक्षियों की जो अंडाशय पुटिकाएं हैं उनमें पाए जाते हैं। बर्ड्स जो हैं उस उनकी जो ओवेरियन फॉलिकल्स हैं उसके अंदर ये मुख्य रूप से पाए जाते हैं। ये भी गोलाकार संरचनाएं होती है और ये थ्री मेम्ब्रेन बाउंडेड कोशिकांग हैं, यानी कि तिहरी झिल्ली युक्त कोशिकांग होते हैं। और ये ट्रांसोसोम हैं, इनका यदि कार्य की बात करें तो ये जो योक ग्रेन्यूल हैं, यानी कि पीत वाले जो कण होते हैं, पीत कण, योक ग्रेन्यूल्स के निर्माण में सहायता करते हैं। तो ये जो आज का जो वीडियो था वो मुख्य रूप से किस पे था? Microbodies पे, यानी कि छोटी गोलाकार संरचनाएं जो होती है वो उनको Microbodies कहते हैं। और Microbodies के अंदर मुख्य रूप से पेरोक्सिसोम, स्फेरोसोम, ग्लाइऑक्सीसोम, लोमासोम और ट्रांसोसोम पाए जाते हैं। इसमें से क्वेश्चन काफ़ी पूछे जाते हैं, आप इस वीडियो को एक दो बार देखेंगे तो आपकी क्लियर हो जाएगा। Thank you student.